हेलो एवरिवन, कैसे आप सब? आप सब का अपने चैनल में स्वागत है आए मैं आपको एक कानी सुनाने जा रहा हूँ यह कानी पईस्तंत्र की कानियों में से एक कानी है जिसका टाइटल है घमंड का सिर निच्चा यह कानी पंडित विश्नु परशाद शर्मा द्वारा लिखेता है तो चले शुरू करते हैं एक गाउं में उजवलक नाम का एक बढ़ी रहता था वह बहुत ही गरीब था गरीबी से तंग आकर वह गाउं छोड़कर दूसरे गाउं के लिए चल पड़ा रास्ते में गना जंगल पड़ता था वह उसने देखा कि एक उटनी परसव पीड़ा से तड़फडा रही है उटनी ने जब बच्चा दिया तो वह उट के बच्चे और उटनी को लेकर अपने घर आ गया वह घर के बार उटनी को खूटी से बांद कर वह उसके खाने के लिए पत्तियों और शाकाओं को काड़ने बन में चला गया वह उटनी ने हरी हरी कॉमल कोपले खाई बहुत दिन इसी तरह से हरे हरे पत्ते खाकर वह उटनी स्वस्थ और पुष्ट हो गई वह उट का बच्चा भी बढ़कर जवान हो गया बढ़ई ने उसके गले में एक गंटा बांदिया जिससे वह कहीं को ने जाए दूर से ही उसकी आवाज सुनकर बढ़ई उसे गर ले आता उटनी के दूर से बढ़ई के बाल बच्चे भी पलते थे उट बार डोने के काम भी आने लगा उस उट उटनी से ही उसका वेपार चलता था यह देख उसने एक धनिक से कुछ रुपया उधार लिया और मुजर देश में जाकर वहां से एक और उटनी लिया है कुछ दिनों में उसके पास नेक उट उटनीया हो गई उनके लिए रखवाला भी रख लिया गया उट के गले में गंटा बंदा हुआ था वह बहुत गर्वित हो गया था वह अपने को दूसरों से विशेश समझता सब उट वन में पत्ते खाने जाते तो वह सब को छोड़कर अकेला ही जंगल में गुमा करता उसके गंटे की अवाज से शेर को यह पता लग जाता कि उट कि इदर है सब ने उसे मना किया कि वह गले में से गंटा तार दे लेकिन वह नहीं माना एक दिन जब सब उट वन में पत्ते खाकर कलाब से पानी पीने के बाद गांफी और वापिस आ रहे थे तब वह सब को छोड़कर जंगल की सेर करने अकेला चल दिया शेर ने भी गंटे की अवाज सुनकर उसका पीछा किया और जब वह पास आया तो शेर ने उसे जबटा मार कर उसे मार दिया और उसे खा दिया इस से हमें ये सीख मिलती है कि गमंड का सिर निचा होता है आपको ये कानी कैसी लगी अगर कानी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल वाल बटन जरूर दबा दें ताकि हम ऐसी कोई और कानी डालें तो उसकी नोटिफिकेशन आपको में जाए थैंक यू